ओम शांति। आज आपका पचासवां दिन वरदान का, और आज के वरदान में मुख्य बात यह है कि हम भक्ति में सदा काल के लिए परमपिता परमात्मा का जो अनहद नाद है, कुछ कहते हैं ओम की ध्वनि, कुछ कहते हैं अल्लाह अकबर, कुछ कहते हैं हे God father, O God father. तो हम ये सारी बातें, ये सारे भजन, ये सारे गीत सुनते आए हैं और हम चाहते हैं कि ये अनहद नाद बजता रहे। जैसे कहते हैं कि भगवान की ज्योति सदा जगी रहे, तो कहीं हम देखते हैं, बोलते हैं वहाँ पे चूल्हा कभी भी बंद नहीं होता, सदा अग्नि जलती रहती है। ऐसे मंदिर हैं, ऐसे गुरुद्वारे हैं जहाँ पर सदा अग्नि जलती रहती है। लेकिन आज परमपिता परमात्मा हमें उस अग्नि के बारे में बता रहे हैं जिसके द्वारा हमारे अंदर बहुत बड़ा परिवर्तन होता है, और वह ऐसा परिवर्तन जो कि हमें जन्म जन्मांतर के लिए सुखी बना देता है। तो आइए देखें आज बाबा कहना क्या चाहते हैं हमसे, इसी के साथ देखते हैं। साधारणता, आज का वरदान, साधारणता को समाप्त कर। साधारण मतलब कोई भी साधारण व्यक्ति कोई ऐसा कार्य नहीं कर पाता जिसके द्वारा उसका नाम हो। लेकिन परमात्मा कहते हैं, हमें याद दिलाते हैं कि आप तो ऐसी आत्माएँ हो जिनको मैंने चुन करके निकाला है, जिनके अंदर असाधारण होने की, नॉट नॉर्मल, असाधारण होने की शक्ति है। तो बाबा हमें याद दिलाते हैं कि साधारणता को समाप्त कर महानता का अनुभव करने वाले श्रेष्ठ पुरुषार्थी भवा। कि अपने जीवन को अगर परिवर्तन करना है तो साधारण तरीके से नहीं, महानता से, तीव्र पुरुषार्थ से फटाफट परिवर्तन करना है। तो देखिए विस्तार में बाबा क्या कहते हैं। बाबा कहते हैं जो श्रेष्ठ पुरुषार्थी बच्चे हैं उनका हर संकल्प महान होगा। जो श्रेष्ठ पुरुषार्थी हैं उनका हर संकल्प महान होगा। वो कभी भी व्यर्थ संकल्प, किसी के बारे में गंदा संकल्प, बुरा संकल्प, अपवित्र संकल्प, उनके प्रति कोई भी शुभ भावना के विपरीत संकल्प नहीं बनाएँगे वो। तो परमात्मा कहते हैं क्योंकि उनके हर संकल्प श्वास में स्वतः बाप की याद होगी। कहते हैं ना कि परमात्मा का संग मिल जाए तो जीवन बिल्कुल डायमंड जैसा हो जाता है और बुद्धि बिल्कुल गोल्डन हो जाती है। परमात्मा को अगर हम देखें तो परमात्मा ही वो फिलोसोफर्स स्टोन है परमात्मा ही वो पारसनाथ है जो कि आत्माओं को, जो कोयले जैसी काली बन चुकी हैं, उनको बिल्कुल सोने जैसा बना करके, डायमंड जैसा बना करके परिवर्तन कर देते हैं। बाबा कहते हैं कि सदा मेरी याद होगी तो ही जा करके हम साधारण से असाधारण बन जाते हैं। जैसे भक्ति में कहते हैं अनहद शब्द सुनाई दे, अगर ओम की ध्वनि तो ओम की ध्वनि सदा के लिए आपको सुनाई दे, आपके कानों में गूंजे, है ना। अल्लाह अकबर बोलते हैं तो सदा वो रहे, वाहेगुरु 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 बोलते हैं तो सदा आपके मन में रहे, वो तो भक्ति में कहते हैं, है ना, भावना के कारण। लेकिन अब परमात्मा कहते हैं जब तुमने मुझे जान लिया, तुमने अपने अंदर को पहचान लिया कि आप एक आत्मा हो और मैं भी प्रकाश हूँ, आप भी एक प्रकाश हो, ये शरीर कुछ नहीं है, ये तो क्या है, स्कल कहो, कंकाल कहो, किसी दिन जल जाना है, ये चमड़ी जो दिख रही है ये चमड़ी जल जानी है, गोरा काला मोटा पतला क्या करना उस चीज़ से, कुछ नहीं, ये सत्य नहीं है, असत्य है। तो परमात्मा कहते हैं इनके इस चीज़ के साथ में जुड़ना नहीं है। तो बाबा कहते हैं जैसे भक्ति में कहते हैं अनहद शब्द सुनाई दे, अजपा जप चलता रहे, कभी ना रुके, ऐसा पुरुषार्थ निरंतर हो, इसको कहा जाता है श्रेष्ठ पुरुषार्थ। इस पुरुषार्थ में कोई मेहनत नहीं होती है, क्योंकि आपकी महिमा परमात्मा करते हैं कि आपने अपने आप को परिवर्तन कर सारी दुनिया को परिवर्तन करने का अपने ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी ली है, जिस कारण आप परमात्मा की याद में रहते हैं सदा, और आप परमात्मा की महिमा रहते हैं सदा, आप उनकी महिमा करते हैं। महिमा करना मतलब क्या हुआ? किसी की महिमा करना तो हम बोल भी सकते हैं उनके बारे में अच्छी बातें। परमात्मा कहते हैं कि मेरी महिमा करनी है तो अपने अंदर परिवर्तन लाओ, कि देखो मैंने आकर के तुम्हें परिवर्तन करने का रास्ता बताया, लेकिन तुम परिवर्तन नहीं हुए तो उसमें मेरी कोई महिमा नहीं है। तो परमात्मा की एक ऊपर ऊपर की महिमा वो झूठी महिमा हो गई। आप तो सर्वश्रेष्ठ हो, सर्वशक्तिवान हो, आप तो अजन्मा हो, आप तो पतितों को पावन बनाने वाले हो, आप तो पारसनाथ हो, आप तो मुक्तिदाता हो, बोल दिया सब कुछ। लेकिन स्वयं में अगर कोई परिवर्तन नहीं आया, सिर्फ सिर्फ भावना रखी भक्ति की और महिमा बस करी, लेकिन अपने अंदर परिवर्तन नहीं लाया, तो वो झूठी हो गई भावना, वो झूठी भक्ति हो गई। परमात्मा कहते हैं कि मैं आकर के तुम्हें ज्ञान दूं और तुम परिवर्तन ना हो तो फिर तो तुम मेरे सच्चे भक्त नहीं हो। मैं आऊं, तुम परिवर्तन हो, तुम अपने अंदर पुरुषार्थ करो और दिखाओ कि मेरे को परिवर्तन करने वाला कौन है, कोयले से मुझे डायमंड बनाने वाला कौन है, बन के तो दिखाओ, तब जाकर मेरी सच्ची महिमा होगी मेरे कर्तव्य की, कि मैं इस धरती पर आकर के कलयुगी आत्माओं को सतयुगी कैसे बनाता हूँ। चलो आगे बढ़ें। तो बाबा कहते हैं ऐसा पुरुषार्थ निरंतर हो, इसको कहा जाता है श्रेष्ठ पुरुषार्थ। याद करना नहीं, कि बैठे हैं मेडिटेशन करने के लिए, याद कर रहे हैं, अब ये टाइम हो गया चलो बैठ जाते हैं, उसके लिए नहीं। याद अतः बाबा कहते हैं स्वतः याद आता रहे, स्वतः ही हम याद में रहें, स्वतः याद आता रहे बाबा, तब साधारणता खत्म होती जाएगी और महानता आती जाएगी। यही है आगे बढ़ने की निशानी। तो कहते हैं ना कि संग अगर गोल्डन हो तो आप भी गोल्डन बन जाओगे, कोयले के साथ रहोगे तो काले बन जाओगे। तो परमात्मा तो क्या है, प्रकाश है, डायमंड है, गोल्ड है, पारसनाथ है, फिलोसोफर स्टोन है। उनकी संगत में रहना मतलब उनकी मेडिटेशन, उनकी याद में रहने से सदा अनहद नाद की तरह तो हमारे अंदर फटाफट परिवर्तन आएगा। ये नहीं थोड़ी देर याद किया फिर भूल गए, फिर दुनिया में बिजी हो गए, फिर याद किया फिर भूल गए, फिर दुनिया में बिजी, वैसी याद नहीं। तो इसी के साथ में इस वरदान के श्रेष्ठ संकल्पों को आप लें। ओम शांति।